वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online Exam Preparation पर, which is the part of Study For Civil Services। दोस्तों पीवाईक्यू हम यहाँ पर देख रहे हैं Ro Aro 2023 के एग्जाम के लिए पिछले वर्षों के प्रश्नों का ये कलेक्शन चल रहा है, जिसमें हम टॉपिक वाइज प्रश्नों को देख रहे थे और अभी हम साइंस के प्रश्नों को स्टार्ट किया था हमने, और ये साइंस के प्रश्नों का लास्ट पार्ट है। यहाँ पर साइंस के प्रश्न कंप्लीट हो जाएंगे। जितने भी क्वेश्चंस लास्ट आपके ईयर्स में पूछे गए हैं, लगभग पाँच से सात सालों का ये कलेक्शन है, तो इसमें सारे क्वेश्चंस जो आपके पैटर्न चेंज हुआ है, जब से सिलेबस चेंज हुआ है तब से लेकर अभी तक के हमने सारे प्रश्नों को कवर कर लिया और यहाँ पर हमारे सारे सब्जेक्ट भी कंप्लीट हो जाएंगे। तो आपके हिंदी माध्यम के सारे प्रश्नों को हमने यहाँ पर कवर कर लिया। इसके बाद हम इंग्लिश मीडियम की सीरीज़ स्टार्ट करने वाले हैं, तो जो इंग्लिश मीडियम के हैं वो इसके बाद जुड़ सकते हैं, और चाहे तो आप अगर हिंदी माध्यम के भी देखेंगे तो आपको काफ़ी बेनिफिट मिल जाएगा यहाँ से भी, क्योंकि कुछ ही वर्ड्स होते हैं जो आपको इंग्लिश में देखने होते हैं, बाकी मोस्टली आपकी हिंदी में सेम एज इट इज़ ही रहते हैं। जैसे आर्ट एंड कल्चर तो आपको वैसे ही मिल जाएगा, और भी आप हिस्ट्री में भी एज इट इज़ वही वर्ड्स ही पढ़ते हैं, तो काफ़ी सारी चीज़ें आप हिंदी में समझ सकते हैं आराम से। तो आप ये वाली सीरीज़ भी देख सकते हैं, इसके प्रीवियस पार्ट आपको चैनल पर मिल जाएंगे। प्लेलिस्ट बना दी गई है P Y Q previous year questions के नाम से प्लेलिस्ट बनी है, तो वहाँ पर जाकर आप पिछले वीडियोस को देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं, आज हमारे ये क्वेश्चंस कंप्लीट हो जाएंगे। पहला प्रश्न दिया गया है, एक ट्रेन जैसे ही चलना आरंभ करती है उसमें बैठे हुए यात्री का सिर पीछे की तरफ झुक जाता है, इसका कारण क्या है? तो इसका कारण होता है जड़त्व का प्रभाव। जड़त्व के कारण क्या होता है? स्थिरता का जड़त्व, मतलब जब हम चलते हैं, एक ट्रेन चलना प्रारंभ करती है, उस समय व्यक्ति क्या होता है, स्थिर अवस्था में होता है, तो स्थिर का जड़त्व उसको पीछे की तरफ ढकेल देता है। ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्न कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन दिया गया है, भारत में अमीर और गरीब दोनों ही कुपोषित हैं। दूसरा दिया गया है, अमीर गलत भोजन खाते हैं और गरीब रूखा सूखा भोजन करते हैं। यहाँ पर बताना है कि कौन सा कथन सही है, इसकी व्याख्या कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है। तो यहाँ पर दोनों कथन सही है और ये इसकी व्याख्या भी कर रहा है। अगला प्रश्न है, टेलीविज़न ग्राही के दूरस्थ नियंत्रण में किस प्रकार की वैद्युत चुंबकीय विकिरण प्रयोग में लाई जाती है? तो जो टेलीविज़न ग्राही होता है, इसका जो एंटीना होता है, इसमें किस प्रकार की कर, जो तरंगें होती हैं वो यूज़ में लाई जाती हैं, अवरक्त किरणें ये होती हैं। ऑप्शन सी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित रसायनों में किसका फल पकने के लिए यूज़ किया जाता है? तो फल के पकने के लिए एफे, एथेफॉन का यूज़ किया जाता है। ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। इन सब में जो भी और ऑप्शन दिए गए हैं वो गलत हो जाएंगे। एथिलीन गैस भी होती है, ठीक है। तो आपको जैसा भी ऑप्शन दिया जाए यहाँ पर ये वाला ए वाला सही चुन सकते हैं। अगला प्रश्न दिया गया है, यहाँ पर सूचियाँ दी गई हैं, बताना है कौन सा रोग किस विटामिन की कमी से होता है। मिलान करना है, जैसे रतौंधी है विटामिन ए की कमी से होता है, आप सब जानते हैं। रिकेट्स यानी कि सूखा रोग विटामिन डी की कमी से हो जाएगा। इसके बाद स्कर्वी विटामिन सी की कमी से होता है और बेरी बेरी विटामिन बी की कमी से होता है। अब इसका सही मिलान आप कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, बायोगैस में मुख्यतः होती है, बायोगैस में कौन सी गैस होती है? कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन गैस होती है, सी ओ कार्बन डाइऑक्साइड का फॉर्मूला होता है और सी एच फोर मीथेन का हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बीज परीक्षण मूलतः किया जाता है तो शुद्धता के लिए, जमाव के लिए और नमी की मात्रा के लिए, तीनों कारकों के लिए बीज का परीक्षण किया जाता है कि वो शुद्ध है कि नहीं है, उसका जमाव कैसा है, नमी की मात्रा कैसी हो, उसके लिए चाहिए तो सभी के लिए ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अम्ल वर्षा निम्न द्वारा वायु प्रदूषण के कारण होती है। तो अम्ल वर्षा किसके कारण होती है? नाइट्रस ऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड के कारण होती है। तो एन ओ टू और एस ओ टू के कारण ये होती है। ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, दो सूचियां दी गई हैं, बताना है इसका सही मिलान करना है। जैसे प्रोजेस्ट्रॉन ये कहाँ से निकलता है, ये स्रावन ग्रंथि इसकी कौन सी है, तो इसका हो जाएगा ये प्रोजेस्ट्रॉन जो हार्मोन है ये महिलाओं में पाया जाता है, गर्भाशय से निकलता है। टेस्टोस्टेरोन ये किसके लिए होता है, तो ये अंडाशय, पुरुष के अंडाशय से निकलता है। थायरॉक्सिन थायराइड ग्रंथि से निकलेगा और इंसुलिन जो है ये अग्नाशय से निकलता है। इसको याद रखें, ये दोनों कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं, थायरॉक्सिन और इंसुलिन। ऑप्शन ए सही उत्तर यहाँ पर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, यहाँ पर फिर से सूचियों का मिलान दिया गया है। एक ही प्रश्न में इतनी सारे प्रश्न नहीं आएंगे सूचियों वाले, एक से दो प्रश्न आपके आते हैं लगभग। एक अगर एक ईयर का प्रश्न प्रश्न पत्र है तो उसमें एक से दो प्रश्न सूचियों वाले आ जाते हैं, एक टॉपिक से, एक सब्जेक्ट से, ज़्यादा नहीं आते हैं। ये तो कलेक्शन है तो हो सकता है ये अलग अलग वर्षों में प्रश्न पूछे गए हों। अब यहाँ पर प्रश्न दिया गया है संस्थाएं और उनके मुख्यालय दिए गए हैं कि कहाँ पर है। जैसे इसरो का मुख्यालय कहाँ है, बेंगलुरु में है। आई यू सी ए ए का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, ये पुणे में अवस्थित है। इसके बाद है आई यू ए सी का मुख्यालय कहाँ है, नई दिल्ली में है। और वी एस एस सी का मुख्यालय तिरुवनंतपुरम में है। ऑप्शन ए वाला सही उत्तर हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है, अब यहाँ पर ये प्रश्न, एक सेकेंड, हाँ यहाँ पर हमने ये वाला प्रश्न देखा था। इसके बाद अगला प्रश्न है, प्रत्यावर्ती विद्युत धारा को दिष्ट धारा में परिवर्तित किया जाता है, किसके द्वारा परिवर्तित करते हैं? तो जो विद्युत धारा होती है प्रत्यावर्ती विद्युत धारा को दिष्ट में, यानी कि डीसी को एसी में परिवर्तित करते हैं, किसके द्वारा? रेक्टिफायर के द्वारा। इसके बाद अगला प्रश्न है, किसी व्यक्ति का पूरा प्रतिबिंब देखने के लिए एक समतल दर्पण की न्यूनतम ऊंचाई कितनी होनी चाहिए? यहाँ पर पूरे प्रतिबिंब की बात हो रही है, तो पूरी, अगर पूरा प्रतिबिंब व्यक्ति का देखना है तो वह व्यक्ति की ऊंचाई का, व्यक्ति की जितनी हाइट है उसका आधा होना चाहिए उसको, तभी हम उसकी पूरी लंबाई या फिर पूरा प्रतिबिंब देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, वक्र से मूत्र की मात्रा का निस्तारण नियंत्रित करता है हार्मोन। कौन सा हार्मोन नियंत्रित करता है? एडीएच हार्मोन के द्वारा ये नियंत्रण किया जाता है। ऑप्शन डी सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, भूमि में गुरुत्वाकर्षण जल किस तनाव पर रहता है? ये एक बटे तीन एटमॉस्फेयर पर रहता है। ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, ये फिजिक्स के क्वेश्चन हैं कुछ, वी ए, वी डब्ल्यू और वी एस क्रमशः वायु, जल और इस्पात में ध्वनि की गतियां हैं। तो ये वेलोसिटी, वेग को कैपिटल वी से प्रदर्शित किया गया है, तो ये हो जाएगी वायु में, एयर में, ये हो जाएगी वाटर में और ये हो जाएगी आपकी ध्वनि में। ठीक है, तो बताना है कि ये कैसी होंगी, मतलब कहाँ पर वायु, जल और इस्पात में ध्वनि की गति किस प्रकार होती है, कहाँ पर ज़्यादा होती है। तो सबसे ज़्यादा ध्वनि की गति वायु में, सबसे कम जो ध्वनि की गति है वो वायु में होगी, फिर वाटर में, फिर सबसे ज़्यादा कहाँ पर होगी, इस्पात में। तो कोई भी अगर आप देखिए लोहे का बर्तन है, अगर उसको ऐसे ज़ोर से किसी भी चीज़ से टकरा दे तो आवाज़ बहुत तेज़ आती है, उसके बाद जल में, उसके बाद फिर वायु में। तो ये क्रम होगा, ऐसे आप इसको बस याद रख लें। इसके बाद अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन नीली क्रांति से संबंधित है? तो नीली क्रांति किससे संबंधित है? मत्स्य उत्पादन से। अगला प्रश्न है, अधोलिखित में से कौन सा कार्बन का अपरूप नहीं है? यहाँ पर हीरा, ग्रेफाइट और फुलरीन्स दिया गया है, तो ये तीनों ही कार्बन के अपर रूप है, लेकिन ऑक्सो कार्बन जो है ये कार्बन का अपर रूप नहीं होगा, तो ऑप्शन सी से उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, खाद्य पदार्थों के परिरक्षण के लिए किस रसायन का यूज़ करते हैं? तो ये प्रश्न रिपीटेड हुआ है, कल भी आपने पढ़ा होगा, सोडियम बेंजोएट का, अचार, मुरब्बा वगैरह में इसका यूज़ किया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय बागवानी मिशन का उद्देश्य नहीं है? तो राष्ट्रीय बागवानी मिशन का उद्देश्य है, ये तीनों है, ये वाला नहीं है, वित्तीय सहायता प्रदान करना इसका उद्देश्य नहीं था, जबकि बागवानी क्षेत्र में ऊंची समृद्धि प्राप्त करना, इसके बाद पोस्ट हार्वेस्ट मैनेजमेंट इसका उद्देश्य था और मानव संसाधन विकास इसका उद्देश्य था। तो यहाँ पर ऑप्शन ही सही उत्तर चुन लेंगे। अगला प्रश्न है, जीवन रक्षक अथवा बचाव सिंचाई इंगित करती है किसके तरफ? लगातार पानी का बहाव की तरफ, पीडब्ल्यूपी सिंचाई की तरफ, गीला करना या फिर फिर सुखाना। तो यहाँ पर ऑप्शन बी सही उत्तर है। ये कृषि वाले प्रश्न आ गए हैं कुछ कुछ, ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। ये किसकी तरफ इंगित करेगी? क्रांतिक संवर्धी अवस्था पर सिंचाई। अगला प्रश्न है, ब्लीचिंग पाउडर में कौन सा रासायनिक यौगिक होता है? तो जो ब्लीचिंग पाउडर है उसमें कौन सा केमिकल होता है? कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड होता है इसमें। ऑप्शन ये कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, गन्ने का बीज उत्पादित किया जाता है कहाँ पर? गन्ने के बीज की बात हो रही है, गन्ने का उत्पादन अच्छा सबसे ज़्यादा कहाँ होता है? उत्तर प्रदेश में। अब यहाँ गन्ने के बीज के उत्पादन की बात हो रही है तो ये एस बी I Coimbatore में उत्पादित किया जाता है। अगला प्रश्न है, लौंग में पाया जाने वाला सारभूत तेल निम्नलिखित में से कौन सा है? यहाँ पर ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा, यूजिनॉल होता है। अगला प्रश्न है, अजोला क्या है? अजोला एक जलीय फर्न है, ये प्रश्न भी अलग अलग स्टेट पीसीएस में पूछा गया है। गन्ने की अडसाली फसल पकने के लिए समय लेती है, कितना समय लेती है? अठारह माह का। ऑप्शन सी सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, किसके अवशोषण में विटामिन सी मदद करता है? तो विटामिन सी जो है ये लौह तत्व के अवशोषण में हेल्प करता है, ऑप्शन ई सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, पनडुब्बी चलित प्राक्षेपित प्रक्षेपास्त्र जो है इसके बारे में कुछ कथन दिए गए हैं, बताना है कौन से कथन सही है। पहला कथन है, इसे भारत के रक्षा अनुसंधान विकास संगठन यानी कि डी आर डी ओ के द्वारा बनाया गया। दूसरा कथन है, इसे भारतीय पनडुब्बी I N S Arihant पर लगाया जाएगा। तीसरा कथन है, इसकी मारक क्षमता लगभग 700 किलोमीटर है। तो यहाँ पर सारे ही कथन इससे संबंधित सही दिए गए हैं, ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। अब हाल ही में जितनी भी पनडुब्बियाँ हैं, कोई भी अगर प्रक्षेपास्त्र है, कुछ भी है, मिसाइल है, तैयार की गई है भारत के द्वारा, अगर उसको प्रक्षेपित किया गया है तो उसके बारे में पूरी जानकारी आपको कर लेनी है। ये करंट अफेयर में भी आपको चीज़ें मिलती रहती है तो उनके अलग से नोट्स बना लेने हैं।
क्योंकि ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं और ये कथन के रूप में पूछे जाते हैं। यहाँ पर आपको अगर एक भी कथन गलत दे दिया तो गड़बड़ हो जाएगी। जैसे इसमें तो सारे सही थे, लेकिन आपको ऐसा ज़रूरी नहीं है कि एग्जाम में ऐसे सारे सही ही मिले, हो सकता है एक कथन गलत दे दे, क्योंकि ऐसे प्रश्न भी आए हैं, तो थोड़ा सा इनको ध्यान से देकर पढ़ना पड़ता है। अगला प्रश्न है, गेहूं के साथ दो फसलों के लिए अरहर की उपयुक्त किस्म है। अरहर की पूछी है एन ए वन बहार या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं, और ऑप्शन सी दिया गया है U P A S one two zero. तो यहाँ पर गेहूं के साथ दो फसलों के लिए अरहर की उपयुक्त किस्म ये वाली हो जाएगी, ऑप्शन सी सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, जोन्स साल्क किसकी खोज के लिए जाने जाते हैं? जोन्स साल्क, इनको साल्क वैक्सीन भी कहा जाता है, पोलियो का टीका इन्होंने खोजा था, ऑप्शन सी सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से क्या आंत के जीवाणुओं द्वारा संश्लेषित होता है? विटामिन बी ट्वेल्व, इस, इसको आंत के जीवाणु के द्वारा संश्लेषित किया जाता है, ऑप्शन ए सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, निक्स और हाइड्रा ये कहाँ के चंद्रमा हैं? तो ये प्लूटो ग्रह के चंद्रमा होते हैं, ऑप्शन ए सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, कौन सा गलत है ये हमें चुनना है। पहला दिया गया अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र अहमदाबाद में है, सही दिया गया है। राष्ट्रीय दूर संवेदन केंद्र हैदराबाद में है, ये भी सही दिया गया है। अगला दिया गया है विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र तिरुवनंतपुरम में है, तो ये भी सही दिया गया है। लेकिन ये वाला जो है भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन उपग्रह केंद्र श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश में नहीं है, तो ये वाला गलत हो जाएगा, ऑप्शन सी सही उत्तर चुन लेंगे हम। अगला प्रश्न है, अच्छा ये वाला कहाँ पर है ये कमेंट करके बताएं। अगर आपने अनुसंधान केंद्र वाला वीडियो देखा है Online Exam Preparation पर तो आपसे आराम से बन जाएगा। अगला प्रश्न है, मानव शरीर की सबसे छोटी अस्थि कौन सी होती है? तो मानव शरीर की सबसे छोटी अस्थि होती है स्टेपीज, कान के पास में होती है, ऑप्शन बी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद की रिपोर्ट के अनुसार भारत में कृषि पारिस्थितिकी क्षेत्रों की संख्या कितनी है? तो ये उस समय बीस थी, ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे 1500 डिग्री सेल्सियस से अधिक तापमान ताप मापन के लिए यूज में लाया जाता है? तो मतलब अगर 1500 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा का ताप हमें मापना है तो किसका यूज़ करेंगे हम? पायरोमीटर का, ऑप्शन डी सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, जल में एक वायु का एक बुलबुला कार्य करता है, किस तरीके से कार्य करता है? तो ये एक अवतल लेंस की तरह कार्य करता है, ऑप्शन बी सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, जीरो टिल बीज और उर्वरक ड्रिल विकसित किया गया था किसके द्वारा? तो यहाँ पर जीबी पंत कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय पंतनगर में इसका जो है इसको विकसित किया गया था, आइडेंटिफाई किया गया था। अगला प्रश्न है, central arid zone research institute अवस्थित है, ये राजस्थान के जोधपुर में है। टेलीविजन प्रसारणों में श्रव्य संकेत को प्रेषित करने के लिए कौन सी टेक्निक का यूज़ किया जाता है? तो आवृत्ति आरोपण का यूज़ करते हैं, ऑप्शन सी सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, ट्यूमर संसूचित करने में यूज़ रेडियो समस्थानिक होता है, तो ट्यूमर को संसूचित करने के लिए हम कौन से समस्थानिक का यूज़ करते हैं? आर्सेनिक 74, ए एस 74। ठीक है, तो ये आर्सेनिक का सूत्र है, ए एस से इसको रिप्रेजेंट करते हैं। ये कार्बन हो जाएगा, कार्बन 14, ये सोडियम हो जाता है और ये कोबाल्ट है, लिखे ही हुए हैं नाम साथ में।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक चाय में नहीं पाया जाता? तो चाय जो होती है, चाय में थीन होता है, कैफीन होता है, टैनिन होता है, लेकिन मार्फिन नहीं होता। ऑप्शन डी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सरसों के बीज के अपमिश्रक के रूप में सामान्यतः निम्नलिखित में से किसे प्रयोग में लाया जाता है? आर्जीमोन के बीज का यूज़ करते हैं हम यहाँ पर, ऑप्शन ए सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित विटामिनों में से कौन सा किसी स्वप्न को पर्याप्त अवधि तक याद रखने में सहायक होता है? तो विटामिन बी बी सिक्स ये पर्याप्त अवधि तक याद रखने में सहायक होता है। यानी कि अगर जो आपके सपने हैं वो आपको थोड़ी समय तक याद रह रहे हैं तो उसका कारक कौन हो जाएगा? विटामिन बी सिक्स। इसलिए विटामिन लेने चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पर हमने कंप्लीट प्रश्न देख लिए, 217 के करीब हमने प्रश्न पूरे कर लिए हैं साइंस के, और ये एक अच्छा खासा कलेक्शन था। अगर आपने ये सारे इसके पार्ट्स देख लिए तो आपका साइंस का मैक्सिमम पार्ट कंप्लीट हो जाएगा। और इन्हीं टॉपिक्स को आप बार बार अच्छे से रिवाइज़ कर लीजिए। आपके क्वेश्चन घुमा फिरा कर इन्हीं टॉपिक से बार बार पूछे जाते हैं और आपको इससे काफ़ी हेल्प मिलेगी अपने सब्जेक्ट को अच्छे से प्रिपेयर करने के लिए। कम समय में आप मैक्सिमम पढ़ सकते हैं पीवाईक्यू और सिलेबस को फॉलो करके। तो जुड़े रहे चैनल के साथ ऐसी इंपॉर्टेंट अपडेट के लिए। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, वीडियो को लाइक भी कर देना, कमेंट करके बताना वीडियो कैसा लगा। इसके अलावा मोर अपडेट के लिए हमारा telegram ग्रुप ज्वाइन कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। और Ro Aro के पेड बैचेस हमारे स्टार्ट हो चुके हैं Study For Civil Services के। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो इन नंबर्स पर कॉल करके इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। यहाँ पर तीन तीन नंबर दिए गए हैं, किसी पर भी आप कॉल करेंगे आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। और Ro Aro के लिए हमारी टेस्ट सीरीज़ भी चालू हो चुकी है। अगर आप टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन करना चाहते हैं तो भी Study For Civil Services की ऑनलाइन और ऑफलाइन मोड में टेस्ट सीरीज़ ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा प्रैक्टिस क्विज ज़रूर आप लगा लें Study For Civil Services की, ये बहुत बेनिफिशियल रहेंगे और आपको एग्जाम क्लियर करने में मदद करेंगे, तो उसको ज्वाइन कर सकते हैं। इन्हीं नंबर्स पर कॉल करके इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। Thank you for watching this video. स्वस्थ रहें, मस्त रहें, मुस्कुराते रहें, पढ़ाई करते रहें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.